अस्सलाम वालेकुम जी, उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे, खुश होंगे, बहुत सी दुआएं हैं सबके लिए। ये हैं जी late night vibes. आप देख रहे होंगे आजकल सेशन चल रहा है फ़िश का। तो ये छोटी फ़िश है, ये raat को लेट नाइट मैंने इसको फ्राई किया और मसाला लगा के रखा हुआ था इसको फ्रिज में। तो फिर जब भूख लगे तो इसको फ्राई कर लेते हैं। तो ये नियर अबाउट थ्री ओ क्लॉक का टाइम था, तो इसको मैंने फ्राई किया। साथ में हुआ कि अच्छी भली फ्राई हो रही थी, लेकिन जैसे ही मैंने इसको इसकी साइड पलटी तो ये जी फ़िश सारी नीचे चिपक गई, क्योंकि इसको मसाला जो लगाया उसमें लीमू भी ऐड कर दिया था, तो जिसकी वजह से फिर सारी फ़िश जो है वो चिपक गई थी। खैर मैंने भी इसको छोड़ा नहीं, बच के जाने नहीं दिया। ये जैसे भी फ्राई हुई इसको खाया, क्योंकि भूख इतनी लगी हुई थी और फ़िश तो वैसे भी छोड़ी नहीं जाती। ये है कि टेस्ट बहुत अच्छा था, मसाला बहुत अच्छा लगा हुआ था। तो ये देखिए, आपको देख के अंदाज़ा हो ही रहा होगा, मैंने भी हिम्मत नहीं हारी, इसको मैं फ्राई करती ही रही। अच्छे से मैंने इसको फ्राई किया। इसको ज़्यादा फ्राई कर लो तो इसके कांटे जो हैं वो क्रिस्पी हो जाते हैं, तो वो ज़्यादा फील नहीं होते। बहुत अच्छे से फ्राई कर लिया इसको, क्रिस्पी करके खाया, raat को बहुत मज़ा आया। ये वीडियोस एक्चुअली मैंने raat को बनाई थी, लेकिन उस वक्त जो है वो नींद का गलबा इतना तारी था कि मुझसे ये वीडियो एडिटिंग नहीं की जा सकी, ना ही अपलोड की मैंने। तो फिर ये मॉर्निंग में जब मैं उठी अर्ली तो फिर मैंने इसकी थोड़ी सी एडिटिंग की। ये थी जी चटनी, अल्फ़ारूक से खाना लाए तो उसका चटनी थी, मैंने फ्रीज़ कर दी थी। फिर मैंने raat को निकाल के फ़िश के साथ खाई, मेल्ट नहीं हुई लेकिन खा ही नहीं सकी। तो बड़ी कोशिश की मैंने इसको किस तरह मेल्ट करने के लिए, नहीं हो सकी। और ये है जी ऑयल जिसमें मैंने fish fry की थी, तो इसको मैंने अलग से बाउल में ले लिया। ये ऑयल मुझे बहुत मज़े का लगता है fish fry के साथ। तो मैं चिकन फ्राई करूँ या fish fry करूँ, साथ थोड़ा सा उस, उसी का फ्राई वाला ऑयल ले लेती हूँ, जो कि रोटी के साथ बहुत अच्छा लगता है। और ये देखें जी, मैंने एंड तक कोशिश की चटनी को मेल्ट करने की, लेकिन ये ना हो, हो सकी, ना काम रही मैं इसमें। फिर मैंने छोड़ दिया, मैंने बस उस ऑयल के साथ ही खा लिया। बहुत अच्छी फ़िश बनी हुई थी, मज़ा आया। जी हमारा raat का सफ़र। और दिन में ये देखें जी बच्चों की हरकतें। ये मैंने लॉन्च में जो है वो बच्चों के लिए झूला हैंग किया हुआ है, ताकि गर्मी सर्दी दोनों से ये सेफ़ रह सकें और इजीली बच्चे इंजॉय भी कर लें और अंदर कवर्ड रहें, ना सर्दी का की टेंशन और ना गर्मी में गर्मी की टेंशन। ये raat को जी हम लोग गए थे peanuts लेने के लिए, तो मैं साइड पे खड़ी थी, तो मैंने सोचा क्यों ना इनको भी कैप्चर कर लूँ, कोई चीज़ बच के ना जाए। तो फिर मैंने वो अंकल मूंगफलियाँ भून रहे थे, तो मैंने साथ उनको भी कैप्चर कर लिया। तो आपको पता है जब वीडियो बना रहे होते हैं तो हाथों से हम किसी चीज़ को बच के जाने नहीं देते, हर चीज़ को कैप्चर कर लेते हैं, ताकि जो है वो छोटी छोटी सी हरकतें, छोटी छोटी चीज़ें आप लोगों के साथ शेयर हो सकें। और ये बड़ी उस वक्त बड़ी स्वीट लग रही होती हैं। और साथ ही जो है ये हायरा देखें चेयर पे अब इसको बैठना आ गया है। अब ये बड़े मज़े से उसको इंजॉय कर रही थी। तो मैंने उसको भी थोड़ा सा कैप्चर किया आपके साथ शेयर करने के लिए। यकीनन वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो देखने का शुक्रिया। नेक्स्ट फिर मिलते हैं इंशाल्लाह किसी न्यू वीडियो के साथ। Thank you जी, अल्लाह हाफिज़। मेरा काबू आ गई हुंजा के।